स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का ये वेरी फर्स्ट क्लास होने वाला है। आपके मन में सवाल चल रहा होगा कि इसमें ऐसा स्पेशल क्या पढ़ाएंगे, तो यहाँ पे हम सी को बहुत ज़्यादा बेसिक से, एक होता है बेसिक जहाँ पे हम ये एक्सपेक्ट करके चल रहे होते हैं कि हाँ किसी को कोडिंग के बारे में नहीं पता, बेसिकली लैंग्वेज के बारे में नहीं पता और उसको हमको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाना है। लेकिन यहाँ पे मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको कंप्यूटर्स एज अ सब्जेक्ट ही आपको नहीं पता और उसके बावजूद भी हम एक लैंग्वेज जिसका नाम है सी उसको सीखेंगे, उस पूरे फंडामेंटल्स को सीखेंगे जो प्रोग्रामिंग के बियॉन्ड भी चीज़ें होती हैं, एग्जिस्ट करती हैं, और जो लैंग्वेज हमारा सी है उसके यूज केसेस को तो हम देखेंगे और बहुत ज़्यादा बेसिक डिटेल्स के साथ साथ हम चीज़ों का एडवांस प्रैक्टिकल करके भी देखते रहेंगे। तो ये पूरा इस तरीके का कोर्स होने वाला है। बेसिक Introduction मैं ज़्यादा देने वाला नहीं हूँ, सीधा सीधा स्टार्ट करते हैं थ्योरेटिकल पार्ट पे जो कि अभी का नीड है, और समझते हैं कि क्यों सी को पढ़ना चाहिए। तो सी होता क्या है? सी एक जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसको 1972 के अंदर डेवलप किया गया था और ये आज तक पॉपुलर है। आपने सुना होगा इतने सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आज के टाइम में एग्जिस्ट करते हैं, पाइथन है, रूबी है, कॉटलिन है, जावास्क्रिप्ट है, और सबके अपने अपने काम है। कुछ लैंग्वेजेस वेब के लिए काम में आते हैं, कुछ मशीन लर्निंग के काम में आते हैं, कुछ सिस्टम प्रोग्रामिंग के काम में आते हैं, कुछ डेटा एनालिसिस के काम में आते हैं, कुछ बैकएंड डेवलप करने के काम में आते हैं। हर एक डायमेंशंस के अपने अपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, मगर उसके अलावा भी एक से ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं। अब मान लीजिए कि किसी को बैकएंड में काम करना है तो ज़रूरी नहीं है कि वो पाइथन पे ही काम करे, वो काम कर सकता है जावा पे, वो किसी और लैंग्वेज का भी इस्तेमाल कर सकता है। मगर सी की जो बात है ना, सी सिंस एक तो मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज कहा जाता है और इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को आप जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हो। ठीक है, ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा ये जनरल पर्पस है। जनरल का मतलब है कि आप एग्जैक्टली एक डोमेन में यूज ना करके इसको जनरलाइज कर चुके हो, आप कहीं भी इसको चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो depending on your use case. आप इससे एम्बेडेड सिस्टम की कोडिंग कर सकते हो, वहां पे जो रिक्वायरमेंट होती है। आप यहाँ पे जो भी हमारे पास हार्डवेयर डिवाइसेस होते हैं उनके लिए हमें कोड करना है तो कर सकते हो। आप सेमीकंडक्टर्स के अंदर जो हमारी कोडिंग होती है आप वहां पे इस्तेमाल में ले सकते हो। इससे आप पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम बना सकते हो। जो बेसिक फंडामेंटल है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का, वो सारा का सारा सी में लिखा गया है। आप गेम्स भी डिजाइन कर सकते हो इसके थ्रू, ठीक है। आप कोई मैनेजमेंट सिस्टम डेवलप कर सकते हो सी प्रोग्रामिंग के थ्रू। तो सी का अल्टीमेट यूज जो है वो बहुत वाइड है, बहुत ब्रॉड है। और देखो 1972 में डेवलप होने के बावजूद भी आज तक चल रहा है, यानी कि ये बहुत रोबस्ट लैंग्वेज है। रोबस्ट मतलब जिसका टिकाव हो, काफी ज्यादा उसमें स्टेबिलिटी हो, और जाहिर सी बात है फिर इतने दिन रहने के बाद इसकी पॉपुलैरिटी बढ़नी ही होती है। तो कारण क्या है? कारण पहला ये है कि ये ना काफी इजी टू लर्न है। ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ इजी टू लर्न तो मतलब केक वॉक है, बट इसमें चीजें वैसी कॉम्प्लेक्स नहीं है जैसे कुछ लैंग्वेजेस में दिखती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जावास्क्रिप्ट पढ़ोगे तो वहां पे चीजें थोड़ी कॉम्प्लेक्स है जब मैं बात करूँ एक लैंग्वेज सीखने की, ठीक है। तो ये काफी इजी टू लर्न है। दूसरी बात ये है कि ये बहुत पावरफुल है, लाइक लिटरली बहुत पावरफुल है। अब पावरफुल का मतलब ये नहीं है कि मतलब ये आपका काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज में आता है, ऐसा कुछ नहीं है। पावरफुल का मतलब ये है कि ये चीज़ों को बहुत अच्छे से मैनेज कर लेता है। अगर कोई भी सिस्टम इस पर डिज़ाइन होता है, कोई भी आप एक प्रोडक्ट बनाते हो तो वो, वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है। ये इतना पावरफुल है, इसके अंदर सारी एबिलिटी होती है। और इसको आप डेवलप करते हो ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने में, जैसा मैंने बनाया बताया, डेटाबेस तो पूरा का पूरा बन, बना सकते हो आप इसके थ्रू, ठीक है। और बहुत सारे एप्लीकेशन भी आप सी के द्वारा बना सकते हो। तो आप देख रहे हो इतने भारी भरकम जो हमारे सॉफ्टवेयर्स बन रहे हैं, और अगर उसको बनाने में सी हेल्प कर रहा है तो ये कितना पावरफुल होगा। ये उदाहरण है, ये कोड कैसे काम करता है, इस कोड को क्यों लिखा गया है ऐसे, इन सब के ऊपर हमें फिलहाल ध्यान नहीं देना, because इस पूरे कोर्स में हम यही सारी चीजें पढ़ रहे होंगे। मगर one of the key thing is की सी का कुछ कोड ऐसा आपको दिखेगा, ठीक है। ये बहुत बेसिक कोड है जहाँ पे आप हेलो वर्ल्ड प्रिंट करा रहे होगे, तो ये ऐसा दिखता है। बस आपकी अपीयरेंस के लिए मैंने यहाँ पे आपको ये चीज़ दिखाया है। Okay, now next thing is कि व्हाट इज सी, सी को क्यों पढ़ना चाहिए, ये सब तो हमने देख लिया, बट सी है क्या? तो अगेन एक जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। देखो लैंग्वेज भी अलग-अलग तरीके के होते हैं, स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होता है, उसके बाद डेटाबेस के अंदर अगर आपको इंटरेक्ट करना है तो वहाँ पे क्वेरी लैंग्वेजेस होते हैं। ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, प्रॉपर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। प्रोग्रामिंग का क्या मतलब होता है? जहाँ पे आप लॉजिक्स बिल्ड कर सको, जहाँ पे आप अर्थमेटिकल ऑपरेशंस परफॉर्म कर सको और उसके साथ-साथ कोडिंग कर सको, उस लैंग्वेज को हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। और ये प्रोग्रामिंग में भी कैसा है, जनरल पर्पस, किसी भी एरिया में ये यूज हो सकता है। इसको बनाया था डेनिस रिची ने बेल्स लैबोरेटरी में 1972 में, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूँ। और बहुत ही पॉपुलर है, लाइक लिटरली बहुत ही पॉपुलर है। इतना पुराना होने के बावजूद भी काफी चीजें इस पे बनाई जा सकती है। स्ट्रांगली एसोसिएटेड विथ यूनिक्स, जैसा मैंने आपको बताया यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ काफी ज्यादा क्लोजली एसोसिएट है, क्योंकि एक्चुअल में ना हमको सी बनाना ही इसलिए पड़ा था, उस टाइम में हम एक ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने की सोच रहे थे यूनिक्स। तो उस ऑपरेटिंग सिस्टम को जिस भाषा में लिखना चाहिए वो हमने सोचा कि एक लैंग्वेज ही डिजाइन कर देते हैं, उस लैंग्वेज के बेसिस पे हम ये ऑपरेटिंग सिस्टम बना लेंगे। अब ये तो बन गया, लेकिन सी कहीं नहीं गया, सी और भी कई चीजें बनाता चला गया, बट मेन जो रीजन था सी बनने का वो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना था। आज के टाइम में यूनिक्स के ऊपर बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम आ चुके हैं, पर बेस सबका यूनिक्स ही होता है। जैसे उबंटू है, जैसे आपके पास काली है, ये सारे के सारे यूनिक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम ही है, ठीक है। अब यूनिक्स और लिनक्स में फर्क क्या है, क्योंकि कई को, कईयों को लगेगा वो लिनक्स बेस्ड है, तो वो अपने आप में एक अलग टॉपिक है, बट आप बेस यही मान के चलो। ओके, जैसे मैंने आपको बताया इसका डेवलप ही इसलिए किया गया था, किसका, सी लैंग्वेज का, ताकि हम यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को लिख सके। क्यों पढ़ना चाहिए सी? सी होता क्या है ये हमने देख लिया, ठीक है। पढ़ना क्यों चाहिए? क्योंकि बहुत पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है पूरी दुनिया का, ठीक है। अगर आज भी आप स्टैक ओवरफ्लो के सर्वेजेस देखोगे या फिर लिंक्डइन पे जाके आप देखोगे हाईएस्ट डिमांडिंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, तो उसमें सी अपने आप में कहीं टॉप 5-6 में पोजीशन बना के रखा होगा।
जैसे कि आप जानते हो कि ऐसा कोई इशू नहीं है कि आप कोई और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ो, जैसे जावा है, पाइथन है, सी प्लस प्लस है, ठीक है। मगर एक चीज़ ये है कि सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ना सिंटेक्स जो है कहीं ना कहीं सी के सिमिलैरिटी आपको दिख जाएँगी, ठीक है। सी को ही बेस मान के बाकी लैंग्वेज जो है अपना काम करते हैं, ठीक। बहुत फास्ट है, एक पॉइंट तो ये हो गया। अगर दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से देखोगे तो बहुत फास्ट है, यही कारण है कि मैं इसको पावरफुल बोल रहा था, राइट। एक बड़े-बड़े, इतने बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स को डेवलप कर देता है, बावजूद इसके इतना स्टेबल रहता है, क्योंकि इसका रीजन है कि बहुत फास्ट है। जावा और Python no doubt one of the best languages है, बट एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये आती है लैंग्वेजेस के साथ कि ये इतने फास्ट नहीं है जितना फास्ट सी है। मान लीजिए कि जावा कुछ एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड करा रहा हो सी के बियॉन्ड, बट कमियाँ क्या है कि सी जितना फास्ट है उतना शायद आपका जावा या पाइथन फास्ट ना हो। बहुत वर्सेटाइल है। वर्सेटाइल का मतलब होता है कि कैसे भी यूज कर लो इसको। अब जनरल पर्पस लैंग्वेज है तो वर्सेटाइल तो होना ही है। एप्लीकेशंस भी बन जाते हैं, टेक्नोलॉजीज भी बन जाते हैं। अब एप्लीकेशंस और टेक्नोलॉजी में क्या अंतर है, इसको आपके, आपको समझना पड़ेगा। एप्लीकेशन कोई ऐप्स हो गया, ठीक है, जैसे आप ये मान लो ये वीएस कोड है, ये अपने आप में एक एप्लीकेशन है, राइट, आप ये भी बना सकते हो। और ये वीएस कोड जिस पर चल रहा है लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम पे, ठीक है, वो अपने आप में एक अगेन एप्लीकेशन है, बट वो सिस्टम एप्लीकेशन है, ठीक है, ओके। और टेक्नोलॉजी जैसे कि आप इसके ऊपर फॉर एग्जांपल किसी ने डेटाबेस बना दिया, ठीक है, वो अपने आप में एक टेक्नोलॉजी हो गई। Difference between C and C plus plus. अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं सी या सी प्लस प्लस में। देखो सी प्लस प्लस एक ना सबसेट ही है सी का, ठीक है, सी के ऊपर ही सी प्लस प्लस लिखा गया था। हालाँकि यहाँ पे सही तरीका ये है कि सी जो है वो सबसेट होगा सी प्लस प्लस का, क्योंकि जो चीजें सी प्लस प्लस में होती है शायद उतनी आपको सी, सी में ना मिले, ठीक है, सी प्लस प्लस में चीजें ज्यादा मिलेंगी, तो बड़ा पिक्चर क्या हो गया सी प्लस प्लस, ठीक है, तो वो हो गया एक सेट, उसका हिस्सा हो गया सी। मगर कहीं ना कहीं सी प्लस प्लस को जो लिखा गया है वो सी के ऊपर ही लिखा गया है, ठीक है। एक एक्सटेंशन के तौर पे आप ले सकते हो, जैसे आपके क्रोम के एक्सटेंशन होते हैं, क्रोम तो है ही, उसमें एक एक्स्ट्रा चीज दे दिया आपने, ठीक है। उसी तरीके से सी प्लस सी तो था ही, सी प्लस प्लस आपने एक्स्ट्रा दे दिया। Both language have the almost similar syntax. अगर मैं मेजरली बात करूँ ना, यहाँ पे बात नहीं हो रही कि यहाँ, यहाँ प्रिंट एफ होता है, सी प्लस प्लस में सी इन सी आउट होता है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। ज़्यादातर जो लूप्स लगाने का या फंक्शंस लिखने का तरीका हो गया, जो मेजर मेजर चीज़ें होती हैं वो सब सिंटेक्स वाइज सेम ही दिखती हैं। और जो डिफरेंस आता है सी या सी प्लस प्लस में, ये है क्लासेज और ऑब्जेक्ट के सपोर्ट का। देखो सी प्लस प्लस ना एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अब जैसे ही ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है तो वहाँ पे क्लासेज और ऑब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन तो होना ही होना है, मगर सी में नहीं है, ठीक है। सी आप ये लगा लो कि टॉप टू डाउन अप्रोच वाला एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट या क्लासेस का जिक्र नहीं होता। हालाँकि आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर यूनियन जैसे कई चीज़ें मिलती है जिसकी मदद से आप प्रोग्रामिंग कर सकते हो। तो ये मेजर डिफरेंस है कि C plus plus is object oriented programming language, तो वहाँ पे आपको क्लासेज और ऑब्जेक्ट की सपोर्ट हमेशा प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। तो ये कुछ हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन था कि सी और सी प्लस प्लस क्या है, बेसिकली सी है क्या अपने आप में, सी को क्यों पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट क्लास से हम कुछ सिंटेक्स वाइज चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे, इंस्टॉलेशन का प्रोसेस समझेंगे कि किस तरीके से आप अपने लोकल सिस्टम में सी का एनवायरनमेंट सेटअप कर सकते हो, उसको रन कर सकते हो। मेजर फोकस रहेगा वीएस कोड के अंदर कोड लिख के कैसे रन किया जाता है। उदाहरण दे दूं, मान लीजिए ये मेरे पास एक सी का कोड लिखा हुआ है जहाँ पे हम यूजर से दो नंबर लेने की कोशिश करते हैं, इसको रन कराने की कोशिश करेंगे। तो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो टर्मिनल के अंदर मेरे से यूजर पूछ रहा है, मतलब एज ए यूजर मुझे कुछ प्रेस करना है, ठीक है। जैसे मैंने टू और फाइव प्रेस किया तो मेरे पास रिजल्ट आ गया। तो ये पूरा प्रोसेस हुआ कैसे, कैसे ये वाली चीज जो थर्ड पार्टी एक्सेस होता है ये हम लेते हैं, कैसे पीछे एनवायरनमेंट सेटअप करते हैं, इन जीसीसी का मतलब क्या है, किस तरीके से लिनक्स में इसका बिल्ड बनता है, एंड सो मेनी थिंग्स, ये सब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।